नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। 6 जनवरी साल की पहली चतुर्थी, बना दिव्य शुभ संयोग, बडा गुरूवार चतुर्थी, गाय को खिला दें ये एक छोटी सी चीज, रोडपति भी होंगे करोड़पति, पूरे साल भरे रहेंगे अन्न धन के भंडार। दोस्तों, किसी भी कार्य को शुरू करने से पहले अगर भगवान श्री गणेश जी का स्मरण या पूजन कर लिया जाए तो वह कार्य निर्विघ्न रूप से पूर्ण हो जाता है। भगवान श्री गणेश शुभ और मंगल के प्रदाता हैं। भगवान श्री गणेश जी का पूजन हर पूजन में सबसे पहले करना अति आवश्यक है, क्योंकि भगवान गणेश प्रथम पूजनीय हैं। जो भी कार्य हम करते हैं शुभ कार्य, तो उसमें सबसे प्रथम भगवान श्री गणेश जी की पूजा करते हैं और सबसे पहले भगवान श्री गणेश जी की वंदना और पूजन करते हैं। इसलिए हम सभी हर दिन तो भगवान श्री गणेश जी का पूजन करते ही हैं, लेकिन दोस्तों भगवान श्री गणेश जी का पूजन बुधवार की तरह ही चतुर्थी तिथि पर भी अवश्य ही करना चाहिए, क्योंकि चतुर्थी तिथि में चतुर्थी के दिन ही भगवान श्री गणेश जी का प्रागट्य हुआ था, जन्मोत्सव हुआ था। इसलिए यह तिथि भगवान श्री गणेश जी को समर्पित है। हर माह में दो चतुर्थी तिथि आती है। साल 2022 की पहली चतुर्थी इस बार आज 6 जनवरी दिन गुरुवार को है। यह पौष मास के शुक्ल पक्ष चतुर्थी साल की इस पहली चतुर्थी पर भगवान श्री गणेश जी का पूजन पूजन कर उनसे आशीर्वाद अवश्य ही प्राप्त करें। दोस्तों, भगवान श्री गणेश जी की कृपा प्राप्त करने के लिए एक आसान सा उपाय भी अवश्य ही करें। अगर आप इस उपाय को साल की पहली चतुर्थी पर करेंगे तो इससे पूरे साल भर आपके ऊपर भगवान गणेश जी की कृपा बनी रहेगी और पूरे साल भरे रहेंगे अन्न धन के भंडार। चतुर्थी तिथि पर भगवान श्री गणेश जी की कृपा प्राप्त करने के लिए व्रत भी रखा जाता है। इस दिन भगवान श्री गणेश की उपासना करने से घर में सुख समृद्धि आती है, आर्थिक संपन्नता के साथ साथ ज्ञान बुद्धि की भी प्राप्ति होती है। चतुर्थी तिथि पर भगवान श्री गणेश जी की पूजा करने से सभी कार्य सिद्ध हो जाते हैं और भगवान श्री गणेश अपने भक्तों का सभी मनोकामनाओं की भी पूरी करते हैं। हो सके तो चतुर्थी तिथि के दिन भगवान श्री गणेश जी को दूर्वा अवश्य ही अर्पित करें। आज के दिन 11 या 21 दूर्वा की गांठ भगवान श्री गणेश जी को अर्पित करने से भगवान श्री गणेश अति शीघ्र ही प्रसन्न हो जाते हैं और अपने भक्तों को मनचाहा वरदान प्रदान करते हैं। दूर्वा चढ़ाते समय इस बात का विशेष ध्यान रखें कि दूर्वा कभी भी भगवान श्री गणेश जी के चरणों में न चढ़ाएं। दूर्वा को भगवान गणेश जी के सूंड या फिर गले में चढ़ा दें, क्योंकि भगवान गणेश दूर्वा का सेवन करते हैं। दूर्वा एक प्रकार की घास होती है, इसलिए इसे साफ स्थान से ही तोड़ना चाहिए। भगवान श्री गणेश जी के भक्त इस दिन व्रत रखते हैं और चंद्रमा के दर्शन के बाद उपवास तोड़ते हैं। इस दिन रखे जाने वाले व्रत में फलों का सेवन किया जा सकता है। इस दिन भगवान गणेश जी का ध्यान करना अति लाभदायक सिद्ध होता है। इस दिन व्रत रखने वाले जातकों का के दिन सोने से भी बचना चाहिए। सुबह स्नान करने के बाद साफ़ कपड़े पहनकर भगवान श्री गणेश जी का ध्यान करते हुए व्रत का संकल्प करना चाहिए। इसके बाद पूजन के स्थान पर लाल या पीला कपड़ा चौकी पर बिछाकर उस पर भगवान श्री गणेश जी के प्रतिमा स्थापित करें। इसके बाद भगवान जी को फल, दुर्वा, जल, अछत, लड्डू, पान, धूप, अगरबत्ती इत्यादि अर्पित करें और ओम गम गणपते नमः इस मंत्र का जाप करने के बाद भगवान गणपति की आरती करें। इसके बाद शाम के वक्त भी इसी तरह पूजन करें और चंद्रमा के दर्शन के पश्चात चंद्र, चंदन रोली दूध से चंदन चंद्रमा को अर्घ दें। इसके बाद प्रसाद सब लोगों में बांटकर स्वयं भी ग्रहण करें। दोस्तों, इस बार की चतुर्थी बहुत ही खास है क्योंकि इस बार चतुर्थी गुरुवार के दिन है और गुरुवार के दिन जैसा कि आप जानते कि भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी जी को समर्पित होता है। इस दिन भगवान विष्णु बहुत प्रसन्न मुद्रा में रहते हैं तो वही माता लक्ष्मी जी। इसलिए संकष्टी चतुर्थी पर गड़े यानी कि गुरुवार का पढ़ना अद्भुत शुभ संयोग है। चतुर्थी पर भगवान श्री गणेश, भगवान लक्ष्मी नारायण का पूजन अवश्य करें। आज के इस वीडियो में हम आपको इस चतुर्थी पर करने वाला एक बहुत ही आसान और असरकारक उपाय बताने जा रहे हैं। इस उपाय को करने से विघ्न हर्ता भगवान श्री गणेश, भगवान लक्ष्मी नारायण की कृपा से सभी विघ्न बाधाएँ दूर हो जाएगी। भगवान लक्ष्मी की भगवान लक्ष्मी नारायण की असीम कृपा प्राप्त होगी। भगवान श्री गणेश के साथ साथ माँ लक्ष्मी जी की भी घर में वास होगी। माँ लक्ष्मी कृपा बरसेगी और धन संबंधित समस्याएँ जल्दी दूर हो जाएगी और पूरे साल भरे रहेंगे अन्न धन के भंडार। दोस्तों, इस उपाय को आप चतुर्थी पर किसी भी समय कर सकते हैं, क्योंकि आज गुरुवार के दिन है और चतुर्थी तिथि, इसलिए शुभ संयोग बन रहे हैं। उपाय करते समय पीले रंग के वस्त्र या फिर आप चाहें तो हरे रंग के वस्त्र भी पहन लें, लेकिन काले आप नीले ना पहने। और अब आप अलग अलग पात्र ले लें, दो अलग अलग पात्र ले लें। एक पात्र में आप थोड़ा सा शुद्ध घी गुड़ रख लें और इस पात्र में आप एक चुटकी हल्दी, थोड़ी सी कच्ची यानी कि साफ धुली हुई चने की दाल भी रख लें। दोस्तों, थोड़ा सा गुड़ रखें। अब आप अपने मंदिर के सामने आसन बिछाकर बैठ जाएँ और भगवान के सामने एक शुद्ध घी का दीपक जला दें। यानी कि एक पात्र में शुद्ध घी गुड़ रख लें और दूसरे पात्र में आप एक चुटकी हल्दी, थोड़ी सी कच्ची साफ धुली हुई चने की दाल रख लें। फिर इसे आसन बिछाकर बैठ जाएँ मंदिर में और भगवान के सामने एक शुद्ध घी का दीपक जला दीजिए। दिए के नीचे थोड़ा सा चावल रखें जरूर, साबुत चावल। दिए को कभी भी खाली नहीं रखना चाहिए, या फिर आप किसी कपड़े को बिछा कर रख दीजिए नीचे। एक धूप बत्ती सुगंधित जरूर जलाएँ। अब भगवान श्री गणेश जी को हल्दी और कुमकुम से तिलक लगाएँ और भगवान भगवान विष्णु जी को हल्दी से तिलक करें। फिर गणेश जी को घी और गुड़ का भोग लगाएँ और भगवान श्री हरि विष्णु जी को हल्दी, चने की दाल और गुड़ का भोग ज़रूर लगाएँ। फिर मंत्रों का जाप करें। भगवान गणेश जी के मंत्र का ओम गम गणपते नमः ज़्यादा से ज़्यादा जाप करें और ओम नमो भगवते वासुदेवाय भगवान यानी कि नारायण का भगवान विष्णु जी के मंत्र का जाप करें। फिर आप क्या करें? पूजा पाठ करने के बाद फिर आप शुद्ध आटा ले लें। आटे को गूंथ कर आप दो रोटी बना लें। दो रोटी बनाने के बाद आप उस रोटी को आप पूजा स्थान पर लेकर आएँ और उसमें जो आपने ये भोग लगाया है गुड़ घी का, इसको आप रोटी में रख दें और इसके बाद आप जो हल्दी और चने की दाल का भोग लगाया भगवान विष्णु जी को, उसको भी रोटी पे रख दें और इसके बाद आप इस रोटी को ले जाकर गाय को चुपचाप खिला दें। गाय को खिलाते समय अपनी मनोकामना ज़रूर बोले। विशेष तौर पर आपकी सारी मनोकामनाएँ पूरी हो जाएगी। आपको कभी भी धन की कमी महसूस नहीं होगी, पूरे साल भरे रहेंगे अन्य धन के भंडार। दोस्तों, गाय को खिलाते समय मन में विश्वास और भरोसे के साथ और मनोकामना के साथ खिलाएँ तो माता लक्ष्मी जी कृपा बरसेगी, क्योंकि गाय में सभी देवी देवताओं का निवास होता है। इसलिए गाय को ये जो रोटी है, ये दोनों रोटी आप खिला लें। चाहें तो दो रोटी आप बनाएँगे तो दोनों रोटी में अलग अलग भी आप रख सकते हैं। एक में आप यानी कि घी और गुड़ रख लें एक रोटी में, और दूसरे में आप यानी कि चने की दाल और थोड़ी सी हल्दी और घी रखकर दोनों रोटी को आप गाय को ज़रूर खिला दें। दोस्तों, आपकी समस्त मनोकामनाएँ माँ लक्ष्मी की कृपा से प्राप्त हो दूर होगी, भगवान गणेश जी की कृपा बरसेगी। दोस्तों, अगर आप ज़्यादा कुछ ना खिला सके तो आज चतुर्थी गुरुवार के दिन गाय को गुड़, घी और तिल के लड्डू बना करके ज़रूर आप गाय को खिला दीजिए, या फिर आप थोड़ा सा घास ले लीजिए। घास में आप अपने घर की जो पहली रोटी है उसे बनाकर एक रोटी पहली वाली ले लीजिए। रोटी में थोड़ा सा गुड़, थोड़ा सा घी और काला तिल डाल के आप गाय को चुपचाप खिला दीजिए तो विशेष लाभ होता है। थोड़ी सी हल्दी भी डाल के खिला दीजिए तो जीवन की परेशानी दूर होगी और माँ लक्ष्मी की कृपा से आपके घर में अन्य धन के भंडार भरे रहेंगे और आपकी किस्मत भी चमक जाएगी। तो दोस्तों, आज गुरुवार चतुर्थी के दिन ज़रूर गाय को ये एक छोटी सी चीज़ खिला दे तो विशेष मनोकामनाओं की पूर्ति होगी। भगवान गणेश जी की कृपा से आप घर में भरे रहेंगे अन्य धन के भंडार और भगवान नारायण की भी कृपा बरसेगी, माँ लक्ष्मी की कृपा बरसेगी। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।